हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आप सबका इस YouTube channel Stark Study Point पर। दोस्तों इस वीडियो में हम लेकर आप सभी के लिए Class 10th वालों के लिए यहाँ पे मैट्रिक वार्ड छात्रों के लिए जो भी छात्र 2022 में या फिर आने वाले बोर्ड परीक्षा में शामिल होना चाह रहे हैं तो उन सभी छात्र एवं छात्रों के लिए यहाँ पे चैप्टर वाइज क्वेश्चंस लेकर आए हैं संख्या पद्धति नंबर सिस्टम से, ठीक है। इस चैप्टर से अभी तक जितने भी क्वेश्चन पूछे गए प्रीवियस ईयर्स में सारे हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं। अगर आप भी Class 10th के छात्र हैं तो ये चैनल आप सबके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे, ठीक है। वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी तरह से हम लोग नेक्स्ट चैप्टर का जैसे लेकर वीडियो आएंगे तो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे नंबर सिस्टम संख्या पद्धति से आप सभी के बोर्ड परीक्षा में पिछले 10 सालों में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए वो सारे हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है। और सभी सब्जेक्ट का स्टडी मटेरियल बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे इस वेबसाइट की मदद से कर सकते हैं। Stark study dot com Google पे लिखिएगा, फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो जाके आप लोग जरूर प्रैक्टिस सेट कीजिएगा। यहाँ पे आप लोग को हर सब्जेक्ट का chapter wise objective subjective new pattern पे है ना, और साथ में आप लोगों को मॉडल सेट प्रैक्टिस क्वेश्चंस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक और ऑनलाइन टेस्ट भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग इस क्लास में इस वीडियो में देखते हैं संख्या पद्धति नंबर सिस्टम के क्वेश्चन, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे संख्या पद्धति को हम लोग वास्तविक संख्या नंबर सिस्टम भी बोलते हैं। वस्तुनिष्ठ प्रश्न हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। और देखो ये आप लोग को पता भी चलते रहेंगे यहाँ पे कि किस किस ईयर्स में पूछे जा चुके हैं, तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के लिए हैं, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन है यहाँ पे कि निम्नलिखित में से कौन सी अभाज्य संख्या है। निम्नलिखित में कौन सी जो है अभाज्य संख्या है, 27, 35, 13 या फिर इनमें से कोई नहीं। तो पता ही होगा कि अभाज्य संख्या किसको बोलते हैं, जो स्वयं एवं एक से विभाजित हो रही हो ना। तो आ देख लो 27, भाई 27 तो ये 3 से भी हो रही है, 9 से भी हो रही है, तो ये तो होगा नहीं, पाँच, ये 5 और 7 से, लेकिन 13 जो है एक, एक और 13 ये सिर्फ और सिर्फ दो ही संख्या से विभाजित हो रही है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी जो है ये अभाज्य संख्या जिसको हम लोग प्राइम नंबर भी बोलते हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है कि यदि ए और बी अभाज्य संख्या है तो ल स ए बी का क्या होगा। जब भी अभाज्य संख्या की बात आए है ना, मान लो कि ये दो सबसे छोटी अभाज्य संख्या 2, उसके बाद 3, उसके बाद 5, उसके बाद 7, उसके बाद 11, उसके बाद 13, मान लो इसी तरीके से इनफाइनाइट तक चलते रहेंगे, ठीक है। इसमें से कोई भी दो संख्या ले लो, है ना, कोई भी दो संख्या 2 और 5 ले लो, 3 और 13 ले लो, उसका हमेशा ए और बी का जो एलसीएम होगा, एलसीएम कितना होगा, ए गुने बी के बराबर, ठीक है। ए लॉस पूछा गया है, है ना, तो ए गुने बी, अगर एच सी एफ पूछा जाएगा ना, एच सी एफ तो कितना होगा, 1 होगा, ठीक है। एलसीएम कितना होगा, ए बी मतलब ए गुने B, option number C is the right, याद रखिएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे संख्या है 2.13, फिर उसके बाद 113, उसके बाद 1113, उसके बाद 111, अरे भाई देखो इस तरीके के जैसी यहाँ पे डैश डैश लगाओ, इसका मतलब ये अनंत तक जाएगा, मतलब पता ही नहीं चला यहाँ पे कब, कब खत्म होने वाली है ना, पता भी नहीं चल रही है हम लोग को, और रिपीटेड भी नहीं हो रही है।
तो ये कौन सा संख्या हो जाता है, अपरिमेय संख्या। कौन सी अपरिमेय संख्या है ना, इरेशनल नंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि सह अभाज्य संख्याओं का मौसम कितना होता है। देखो सह अभाज्य संख्या और को प्राइम, इसको को प्राइम नंबर बोलते हैं, और एक, एक होता है प्राइम नंबर। प्राइम नंबर अगर पूछा जाता है तो आप लोगों को क्या लगाना है, एक, ठीक है। अगर सह प्राइम, सह अभाज्य मतलब को प्राइम भी अगर पूछ दिया जाए तो एक ही होगा। अब हम लोग समझते हैं कि सह अभाज्य संख्या बोलते किसको है, तो सह अभाज्य संख्या होता क्या ना, जैसे दो हो गया आपका, है ना, जैसे तीन हो गया, ये पाँच हो गया, ये सात हो गया, ये आपका ग्यारह हो गया, ये तेरह हो गया। एक लो, एक सह अभाज्य इसको बोलते हैं, एक लो आप कौन सा, एक लो आप अभाज्य संख्या और एक लो जो भाज्य संख्या उसको, ठीक है। जैसे यहाँ पे दो मैंने लिया जो भाज्य संख्या भी है, है ना, और तीन ले लो, पाँच और यहाँ पे चार ले लो, ठीक है, चार और तेरह, मतलब एक संख्या सम संख्या होनी चाहिए, मतलब सम संख्या मतलब ये नहीं, मतलब भाज्य संख्या होनी चाहिए और एक जो है आपका अभाज्य संख्या होनी चाहिए। हमेशा क्या होगा, एचसीएफ एक होगा, ठीक है, समझने का कोशिश करो। नेक्स्ट है कि यदि m जो है एक धनात्मक पूर्णांक है तो धनात्मक विषम पूर्णांक का रूप क्या होता है, तो पता ही होगा क्या होता है, बताओ, टू एम प्लस वन होती है ना। अब टू एम के जगह ही हम अगर फोर एम कर दे, सिक्स एम कर दे, एट एम कर दे, भाई बारह एम कर दे, मतलब दो से दो का मल्टीप्लाई होनी चाहिए, तो और प्लस वन कर देंगे तो यही आंसर होगा, ठीक है। टू एम प्लस वन रहेगा या फिर फोर एम प्लस वन रहेगा, सिक्स एम प्लस वन रहेगा, ये सारे क्या आपका विषम पूर्णांक का रूप हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि पी एक्स बराबर G X into Q sorry Q X into G X और पी एक्स का घात छः है, मतलब सभी का घात छः है, ठीक है, नहीं नहीं हाँ हाँ, और पी एक्स का घात, सॉरी पी एक्स का घात कितना है छः और जी एक्स का घात दो है, तो P X upon G X, भाई कितना सिंपल है, पी एक्स का घात छः है, है ना, और Q X sorry G X का घात कितना है बताओ, जी एक्स का घात दो है तो दो तिया छः, यही आंसर हो जाएगा, option number C is the right. Next question, निम्नलिखित में से कौन अपरिमेय संख्या नहीं है? अब ये तो परिमेय है, सॉरी अपरिमेय है, रूट सेवन भी अपरिमेय, ये भी ये नहीं होगा, option number D is the right. ये आपका परिमेय संख्या हो जाएगा, निकालो आसानी आसानी से ये निकल जाएंगे। थ्री गुने इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, थ्री रूट फाइव, नहीं नहीं फाइव रूट थ्री बिल्कुल लिख सकते हैं। फिर उसको रूट अंडर अड़तालीस को क्या लिख सकते हो बताओ, रूट अंडर अड़तालीस को क्या लिख सकते हो, तो ये हो जाएगा आपको कितना, आपका ये हो जाएगा फोर रूट थ्री, है ना। तो रूट थ्री से रूट थ्री चला जाएगा तो ये आपका पंद्रह बट पर चार, ये आपका परिमेय संख्या हो जाता है, ठीक है, option number D is the right. यदि दो संख्याओं का गुणनफल इतना है उनका मौसम, तो लौ सौ बराबर डायरेक्ट निकाल लो भाई, लौ सौ बराबर क्या होगा, इक्कीस सौ सोलह अपॉन कितना उन्नीस, है ना, मल्टीप्लाई कर दो, एक मरतबे लगेगा तो एक सौ चौदह इज द राइट आंसर, आठ का ऑप्शन नंबर सी, ठीक है।
नौ नंबर है कि यदि ए बराबर टू क्यू गुने तीन गुने पाँच और बी का मान तो लॉस ए बी, तो लॉसा का मतलब क्या होता है, लेना। अब लेना कहाँ से ये हमको समझना है। तो लॉसा मतलब ये होता है कि जो भी यहाँ पे लोएस्ट कॉमन फैक्टर है, जो दोनों में कॉमन होगा, है ना, जो दोनों में क्या होगा, कॉमन होगा। तो भाई देखो दो के पावर तीन और दो के पावर चार में सबसे जो कॉमन है यहाँ पे बड़ा वाला वो क्या है बताओ, सबसे बड़ा वाला कॉमन क्या है उसको लेंगे, है ना। तो ये हो जाएगा तीन भी लेना है, उसके बाद पाँच में से एक लेना है और सात, सभी को मल्टीप्लाई कर दो भाई, आठ गुने तीन गुने पाँच गुने सात, है ना, आठ तेरी चौबीस पंच एक सौ बीस, एक सौ बीस सत्ते बारह सत्ते कितना होगा, मल्टीप्लाई करो सभी को। तो यहाँ पे अगर मल्टीप्लाई करते हैं हम लोग कितना हो जाएगा, सोलह सौ अस्सी, कितना हो जाता है, सोलह सौ अस्सी, ठीक है। तो यहाँ पे दो के पावर चार होगा, है ना, दो के पावर चार होगा क्योंकि हाईएस्ट कॉमन यही ना, दो के पावर चार, तो यहाँ पे सोलह हो जाएगा आपका सोलह, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा आपका सोलह सौ अस्सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि एक सौ चौवालीस के अब मतलब ऐसे निकाल लो ना, ए जो दिया गया और बी जो दिया गया, इस दोनों में जो कॉमन होगा, लोएस्ट कॉमन होगा, वही आपको निकालनी है। ए और बी का एलसीएम निकालना है भाई, आसानी से निकाल दो। एक सौ चौवालीस के अभाज्य गुणनखंड में दो का घातांक कितने हैं, तो निकाल लो अब एक सौ चौवालीस का गुणनखंड, इसमें देख लो कि दो के पावर कितना आ रहा है घातांक, है ना, तो कितना आएगा इसका आंसर, तो इसका आंसर आएगा आपको दो के पावर चार आएगा, ठीक है। Option number C is the right. Next question की निम्नलिखित में से कौन सा अप्रमेय संख्याएं हैं, तो रूट सत्रह इज द अप्रमेय संख्या है, ठीक है। बारह नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा अभाज्य संख्या है, फोर्टी वन इज द अभाज्य संख्या। दो लगातार संख्याओं का मस, दो लगातार संख्याओं का मस एक होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। चौदह नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सा परिमेय संख्या है, तो परिमेय संख्या की अगर बात करें तो भाई देखने से तो लग रहा है यही है, है ना, है ना, एक बटा बारह हो जाएगा ये, option number A is the right. Next question देखते हैं हम लोग कि किसी पूर्णांक पी के लिए समपूर्णांक का रूप, समपूर्णांक जैसी आएगा तो ये क्या हो जाएगा बताओ, जैसे ही समपूर्णांक आ जाता है टू पी या फिर टू एम या फिर टू एन, कहीं भी दिखा रहे दो गुना, अगर इसी में टू पी प्लस वन कर देंगे तो ये विषम पूर्णांक हो जाएगा, ठीक है, विषम पूर्णांक। अगर सम पूर्णांक की बात आए तो डायरेक्ट दो पी मतलब दो से मल्टीप्लाई कर दो, सोलह नंबर है कि निम्नलिखित में से किसका दशमलव प्रसार अशांत है। अशांत होने का मैंने आपको बताया था कि जिस भी संग अगर पी बाई क्यू के रूप में है, अगर क्यू का मान दो गुने दो के पावर एम और पाँच के पावर एन आ रहा है तो वो शांत होगा, और नहीं आ रहा है तो वो सारे अशांत होंगे, ठीक है। तो देखो तेईस और हाँ पी और क्यू में कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होनी चाहिए। उभयनिष्ठ गुणनखंड का गुणनखंड का मतलब ये होता है कि दोनों में कॉमन नहीं होनी चाहिए। जैसे यहाँ पे पच्चीस और सोलह समय कॉमन है तो ये आपको कटाना, कटाने के बाद ये वाले ट्रिक यहाँ पे काम आएगी, ठीक है। तो तेईस बटा पचास यहाँ पे उनचालीस बटा ये भी है, देखो तीन से कट जाएगा तेरह तिया उनचालीस, और तीन से ये भी कट जाएगा तीन अट्ठे चौबीस एक, है ना। तो यहाँ पे होगा ये दशमलव प्रसार, जैसे इसको कटाओगे, सॉरी अशांत है ना, तो ये तेरह तिया उनचालीस तीन से कट जाएगा, और ये तीन अट्ठे चौबीस और ये तीन इक्यासी, तो तेरह बटा ये इक्यासी आ रहा है। तो इक्यासी जो है देखो ये दो और पाँच का कभी भी गुणनफल नहीं होगा, इसलिए अशांत कहलाएगा। और बाकी देखोगे ये सारे दो और पाँच के गुणनफल है। अगर दो नहीं है ना तो दो के पावर जीरो और पाँच के पावर अगर निकाल रहा था पाँच के पावर यहाँ पे तीन हो जाएगा, ठीक है, सॉरी चार, तो ये हो जाएगा। निकाल लेना, काफ़ी सिंपल है, मैंने आप लोग को इस तरह के प्रश्न काफ़ी सारे बताए हैं। एक अशून्य परिमेय और अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल होगा। अशून्य परिमेय मतलब शून्य नहीं होनी चाहिए वो, ठीक है। और अपरिमेय संख्या गुणनफल जो होता है वो हमेशा जो होता है अपरिमेय ही होता है। क्या होता है? अपरिमेय ही होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, ठीक है। मान लो कि दो है और ये रूट टू है, तो ये क्या होगा बताओ? टू रूट टू हमेशा क्या होगा? एक अपरिमेय संख्या ही कहलाएगा। अठारह के जीरो पॉइंट सेवन के ऊपर रेकरिंग, तो जैसे ही इस रेकरिंग हटाते हैं तो इसके ऊपर नौ आता है बटा में नौ, तो सात के बटा नौ यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा अठारह के ऑप्शन नंबर ए। उन्नीस है कि पाई बटा थ्री कौन सी संख्या, तो पाई बटा थ्री अपरिमेय संख्या है। पाई में दो से मल्टीप्लाई करो, ये सारे क्या होगा? अपरिमेय संख्या। बिरानवे बटा एक सौ पंद्रह का सरलतम रूप क्या है? तो बिरानवे बटा एक सौ पंद्रह का सरलतम रूप मतलब इसका छोटा रूप क्या होगा, तो निकाल लो इसका छोटा रूप क्या होनी होगी, इसका छोटा रूप होगा चार बटा पाँच, ठीक है। तेईस चौका बिरानवे, तेईस पंचे एक सौ पंद्रह। इक्कीस नंबर है कि दो परिमेय संख्याओं के बीच अधिकतम कितनी परिमेय संख्या हो सकती है, है ना। दो परिमेय संख्याओं के बीच अधिकतम कितनी परिमेय संख्या हो सकती है? तो भाई अनंत हो सकता है। कितना? अनंत। निम्नलिखित में से किसका दशमलव प्रसार शांत है? अब शांत निकाल लो भाई, देखो देखने से तो लग रहा है कि यही है, है ना, option number C is the right. इसको कटाना, कटाना पड़ेगा, तीन आ जाएगा या फिर पाँच से कट जाएगा आपका, पाँच तिया पंद्रह, ठीक है।
तो और ये आपको प-, पाँच दूनी दस, तीन सौ बीस आ रहा है, तो ये हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, बाईस का सी हो जाएगा, ठीक है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या भाई दो। निम्नलिखित में से कौन परिमेय संख्या है? Option number C D is the right. निम्नलिखित में से कौन अप्रमेय संख्या है? तो अप्रमेय संख्या कौन सा है जो है option number C is the right, जो पूर्ण वर्ग नहीं हो। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कितने क्वेश्चंस किए हैं, पच्चीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन किए हैं। इसके नेक्स्ट पार्ट आने वाले हैं एक और पार्ट, ठीक है, उसमें हम लोग पच्चीस से पचास क्वेश्चन तक देखने वाले हैं, मतलब हर टॉपिक से कम से कम पचास से साठ क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिलेंगे। तो उम्मीद करते हैं इस वीडियो के माध्यम से आपको काफ़ी सारी जानकारी मिला होगा। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय सभी को, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिलेंगे लिंक, तो जाकर आप लोग जरूर प्रैक्टिस कीजिए।